हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टो और अनदर वीडियो दोस्तों शामी जल्द ही अपने एक नए फ्लैक्सी डिवाइस मी 11 सीरीज को लॉंच करने जारी है और इसी सीरीज का सबसे पाउरफुल फोन मी 11 अल्टरा होगा और इस फोन में खूबयों की भरमाड है तो चली जानते हैं कि ये फोन क्या कुछ खूबयों के साथ आने वाला है लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया सबस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे मैं चाहीं वीडियो दाता रहूंगा तो दोस्तों सबसे पहले इसकी डिजाइन और बिल क्वालिटी की बात करें तो लुक वाइस ये काफी एट्रेक्टिव है और इस बार ये पहले के मुकाबले थोड़ी स्लिम भी है इसकी थिकनेस 7.8 mm की है हालकि इसका कैमरा मोडूल काफी बढ़ा है और इस बार इसकी कैमरा मोडूल में एक छोटा साथ डिस्प्ले भी दिया गया है जो कि आपको नोटिफिक्शन एलर्ड और रियर कैमरा से से सेल्फी लेते वक्त काम आएगा पर इसकी डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 6.81 इचस की Quad Curved WQHD Plus OLED डिस्प्ले दी गई है जो की 4 ओर से Curved है और Top Light Corner में सिंगल पंचोल सेल्फी कैमरा दिया गया है इसकी डिफ्रेशेट 120 हर्च की है और इसमें Gorilla Glass Victus की प्रोटेक्शन दी गई है अब कैमरे की बात करें तो इसमें Triple Camera Setup दिया गया है जिसमें की Prime Sensor 50 Megapixel का है दूसरा इसमें 48 Megapixel का Ultra Wide Angle कैमरा दिया गया है और तीसरा इसमें 48 Megapixel का Pediscope Style वाला टेली फोटो कैमरा दिया गया है जिससे की आप 120 X तक ही Zoom कर पाएंगे और इस बार इसमें 5 X नहीं बलकि 10 X Optical Zoom दिया गया है जो कि Samsung Galaxy S21 Ultra को करीटक कर देगा लेकिन इसका Front Camera Xiaomi का वही पुड़ाना 20 Megapixel का है लेकिन अच्छी चिपसेट होने की वज़े से इसकी Image पहले से जादर बहतर आएगी वही Performance की बात करें तो इसमें आपको काफी तगरी Performance मिलने वाली है क्योंकि इसमें Snapdragon 888 का चिपसेट लगा होगा जो कि 5 Nanometer Architecture पे Based है और ये चिपसेट Snapdragon का Flagship चिपसेट है ये 12 GB RAM के साथ 256 GB की Storage Variant में आएगा वही ये MIUI 12.5 पे रन करेगा जो कि Android 11 पे Based है इसमें 5000 mh की बड़ी बैटरी भी गई है जो कि 67 Watt की Fast Wire Charging और 67 Watt की Wireless Charging को भी सपोर्ट करेगा और तो और इसमें 10 Watt की Reverse Wireless Charging का भी सपोर्ट दिया गया है और ये Xiaomi का पहला फोन होगा जो कि IP68 Ready के साथ आएगा इस बार इसका Audio Output बहतर बनाने के लिए इसमें Stereo Speakers दिये गए है जो कि Harman & Kardon के द्वारा ट्यून के गए है वैसे तो अभी इसकी कोई Official Announcement नहीं की गई है लेकिन इसके Leaks के सामने आने के बाद ऐसा लगता है कि इस फोन को कुछ ही अफ़तों में लांच कर दिया जाएगा तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही तोस्तो इना ही झाल झाल